Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक बहुत इंटरेस्टिंग और एक मजेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान की दो मशहूर महिलाओं को। एक तरफ आप देखेंगे पत्रकार Arzoo kazmi को, जिनकी स्पेशल गेस्ट होंगी Lubna Zaidi। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, जिसमें ये दोनों बात करेंगी हमारे प्यारे देश भारत के बारे में और खुद पाकिस्तानी होकर ये दोनों पाकिस्तान को एक्सपोज करेंगी। तो इस वीडियो को अंत तक देखें और channel पे नए हैं तो channel को subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
You so much Lubna कि आज आप आई हैं। Thank you.
Thank you for having me.
और लुबना का यूट्यूब channel भी है और हम अपने साथ जब ये वीडियो अपलोड होगी तो लिंक भी आपके साथ share करेंगे। आप उनके channel को भी subscribe कीजिए और देखिए लुबना वहाँ क्या बात कर रही है। लुबना, आज आपसे मैं ये समझना चाहूंगी कि ओवरसीज पाकिस्तानी की अगर हम बात करें, आप खुद भी लंदन में होती हैं, क्या देखती हैं आपको कि यहाँ से जब कोई अभी पाकिस्तानी किसी भी दूसरी कंट्री में जाते हैं, आ, मैंने फील किया वहां की सोसाइटी को ये फौरन ही पाकिस्तानी टच देने की कोशिश क्यों करते हैं?
देखिए, अब पहले जो पाकिस्तान के से लोग आए थे माइग्रेट होके यूके में, तो उनको फिर भी यानी क्योंकि इतने पाकिस्तानी होते नहीं थे, तो उनको अपने आप को ढलना पड़ रहा था यूरोप के अ, माहौल में। अब क्या है इतने सालों बाद कि काफ़ी इलाके बन चुके हैं जो सिर्फ़ पाकिस्तान के लोग हैं वहाँ पर। तो जब जो अम, अब पाकिस्तान से कोई आता है और उन इलाकों में जाता है, तो कभी-कभार उनको ना अंग्रेज़ी बोलने की ज़रूरत है और ना कभी वो उनकी कोई अ, किसी अंग्रेज़ से कभी अ अ अ, मुलाकात होती है, क्योंकि वो पाकिस्तानियों के बीच में ही रहते हैं। तो I think बहुत सारे मसले जो हैं काफ़ी सालों से अब बढ़ते जा रहे हैं और अब जो लोग आ रहे हैं उनको अब वो समझ ही नहीं है कि अब आप किसी और के मुल्क में आए हैं, आप आपको अपने आप को बदलना है, आप आपको अपने आप को चेंज करना है। अब वो चीज़ भी नहीं है अब, तो बहुत मुश्किल हो रहा है I think कि जब दूसरे लोग दे, देखते हैं पाकिस्तानियों को अच्छी नज़र से नहीं देखते हैं। उनको लगता है कि हम सब ऐसे हैं, हम सब अ, उनको हमें समझ नहीं है, हम आना चाहते हैं बाहर के मुल्क में, मगर हम पाकिस्तान बनाना चाहते हैं पूरे अ, उनके मुल्क को। तो अब वो माइंड करने लग लग रहे हैं इतना कि वो अब बोलने लगे हैं। पहले बोलते नहीं थे, चुप रहते थे। और कुछ तो अंग्रेज़ मुझे ये बोल रहे हैं कि अब बातों से भी उनका काफ़ी उन्होंने समझाने की कोशिश करी। अब वो उनको ये डर है कि अब लड़ाई झगड़ा शुरू होगा होगा यूके में, वो अब पहले से आगाह कर रहे हैं कि या तो तुम लोग अपने आप को बदलो, वरना यहाँ पर सिविल वॉर होगी, क्योंकि हम तुम लोगों को अब बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। इस वजह से मैं बोलती हूँ, इस वजह से मैंने बोलना शुरू करा है क्योंकि मेरे भी दो छोटे बच्चे हैं, मुझे डर लगता है कि भाई हालात सही नहीं नज़र आ रहे हैं, 5-10 साल में अगर ऐसा ही चलता रहा कि पाकिस्तानियों ने अपने आप को सुधारा नहीं, तो मेरे भी बच्चे इन चीज़ों में पड़ सकते हैं ना बाद में कि कोई उनको मारे मेरे बच्चों को ये सोच के कि पाकिस्तानी बैकग्राउंड है हम लोगों का। तो मैं इसलिए आवाज़ उठाना चाहती हूँ क्योंकि अच्छे भी पाकिस्तानी हैं, मगर उनकी अ, अच्छाई लोग देख नहीं पा रहे हैं, ना परवाह कर रहे हैं उसके बारे में क्योंकि जो बुरा कर रहे हैं कुछ पाकिस्तान के लोग, उस पे लोगों का फ़ोकस जा रहा है। अच्छाई पे फ़ोकस नहीं जा रहा, बुराई पे जा रहा है फ़ोकस। तो फिर नाम भी मुल्क का बदनाम हो रहा है और जो अच्छे लोग काम कर रहे हैं, उनका भी अ, खामख़ाह में नाम बदनाम हो रहा है। प्लस फिर लोग कुछ ये भी समझते हैं यार म हो सकता है मज़हब में कुछ ऐसा हो, इसलिए जो है प मज़हब पे भी फिर वो बात आ जाती है। तो बहुत ज़रूरी है कि जब आप मुसलमान हो, जब आप पाकिस्तानी हो, आप अपने मज़हब को, अपने मुल्क को आप रिप्रेज़ेंट कर रहे हैं बाहर के मुल्क में, आपको अच्छा दिखाना है। तो ये चीज़ मैं हमेशा बोलती हूँ कि जो इंडिया से लोग आते हैं, भले इंडिया में भी मसले होंगे, मगर जो इंडिया के लोग बाहर आते हैं, वो अपना अच्छा इंप्रेशन देते हैं, तो किसी को प्रॉब्लम नहीं है। ग अंग्रेज़ ये बोलते हैं भई इंडिया से हम इंडिया के लोग तो बड़े अच्छे हैं, वो तो हमें तंग नहीं करते हैं, वो तो अच्छी जॉब्स करते हैं और हमारे अंदर जैसे हमारे कल्चर को भी समझते हैं, तो हमें उनसे कोई मसला नहीं है और चाइना के लोगों से भी मसला नहीं, वो भी ये करते हैं। मगर जो पाकिस्तान से आ रहे हैं, वो उनको बात समझ में ही नहीं आ रही। तो ऐसा क्या है पाकिस्तानियों में अ, इतना फ़र्क क्या है इन लोगों में कि पाकिस्तानियों को इस चीज़ समझ में नहीं आ रही, मगर इंडिया और चाइना के लोगों को समझ में आ रही है।
एक चीज और भी है लुबना, मैंने देखा कि कई बार पाकिस्तानी जो हैं वो रहते तो सारी जिंदगी उन्होंने बाहर ही गुजारी होती है किसी ना किसी यूरोपियन कंट्री में, लेकिन जब बेटियां बड़ी हो जाती हैं तो वो जबरदस्ती उनको लेके पाकिस्तान आ जाते हैं। एक दो केसेस तो मैंने ऐसे भी देखे रिसेंटली जिसमें कि उनको यहाँ ला के उनकी शादियां कर दी गई जबरदस्ती उन उन लड़कियों की, और फिर उनको मार भी दिया गया अगर उन्होंने कहा कि वो एम्बेसी से कांटेक्ट करेंगी और वापस जाने की कोशिश करेंगी। तो ये जब चले जाते हैं वहां पर तो उसके बाद बेटियों को तो खैर चाहे पाकिस्तान में भी रहें जहां भी रहें उनको उनकी मर्जी तो होनी चाहिए शादी में। तो ये इतने ज्यादा जो है कंजर्वेटिव क्यों हो जाते हैं जबकि एक ऐसी सोसाइटी में रह रहे हैं जहां पे बहुत आजादी है?
आई थिंक जो क्वालिटी जो लोग यूके में आए हैं पाकिस्तान से, वो कुछ अम, ऐसे इलाकों से आए हुए हैं जो बहुत नैरो माइंडेड हैं। तो ऐसा नहीं है कि सारे पढ़े लिखे सिटी वाले लोग आए हैं पाकिस्तान से यूके में। कुछ ऐसे लोग आए हैं शायद जैसे गाँव वाले, थोड़ा सा माइंडसेट इस टाइप का, तो वो लोग जब यूके आए हैं वो अपनी सोच लेके आए हैं, उन्होंने अपना माहौल भी घर का वैसे ही बनाया है और उन, उनको लगता है कि अच्छा जैसे अंग्रेज या गोरियां जैसे थोड़ी सी स्कर्ट पहन लिया या ड्रेस पहन लिया, टांगे थोड़ी सी नजर आ गई, तो उनको ये गलत लगता है यहाँ के लोगों के बारे में, तो वो अपने बच्चों को उन चीजों से बचा के रखना चाहते हैं। मगर बचा के इतना वो रखते हैं कि उनको गलत फहमी है कि यार पाकिस्तान लेके जाएंगे बच्चों को, पाकिस्तान से शादी कराएंगे तो उनके बच्चे अ, पाकिस्तानी कल्चर नहीं छोड़ेंगे या अंग्रेज़ों की तरह बनेंगे, उनको अंग्रेज़ बुरे लगते हैं। मगर फिर सवाल वही है भई आपको इतने बुरे लग रहे हैं अंग्रेज़ और अंग्रेज़ों का कल्चर, आप यहाँ क्यों रह रहे हैं फिर? पाकिस्तान जब में जाके रहें। मगर बच्चे आप यहाँ पर पैदा करेंगे तो बच्चों की सोच होगी, अंग्रेज़ों से भी मिलेगी क्योंकि अंग्रेज़ों के साथ पढ़ाई-लिखाई हो रही है, अंग्रेज़ी टीचर है, अंग्रेज़ी काम आप अ, जॉब करते हैं, मैनेजर और सब लोग अंग्रेज़ होते हैं, तो ऑफ़ कोर्स सोच तो पाकिस्तान की तरह थोड़ी हो सकती है सोच। तो बहुत ही लैक ऑफ एजुकेशन है उन पाकिस्तानियों में ज़्यादातर जो यूके आ रहे हैं। I think जो अमेरिका गए हैं पाकिस्तान के लोगों को फिर भी मैंने सुना है कि ज़्यादा थोड़े-से अच्छी क्वालिटी गई है कॉम्पिटेंस में एंड स्किल में कि डॉक्टर और इंजीनियर टाइप के लोग गए हैं अमेरिका में, मगर जो यूके और यूरोप में आए हुए हैं, वो इतने पढ़े-लिखे नहीं हैं।
हम्म।
तो फिर वो क्या कर रहे हैं, बुरा इंप्रेशन दे रहे हैं सारे पाकिस्तानियों को।
और कुछ लोग तो इलीगल तरीके से भी पहुंचे होंगे क्योंकि अगर कोई स्किल नहीं है, कोई डॉक्टर, इंजीनियर या इस तरह की कोई बड़ी डिग्री नहीं है, तो यहाँ से तो वीज़ा मिलना भी बहुत मुश्किल होता है पाकिस्तान से, तो वो किसी ना किसी और तरीके से पहुंचे हैं क्या?
जी हाँ, इल्लीगल तरीके से भी यहाँ पर पहुँचे हैं और उसके अलावा क्या करते हैं कि शादी जैसे करना की ढूँढने की कोशिश करते हैं कि कोई लड़की मिल जाए या कोई ब्रिटिश पासपोर्ट वाला लड़का मिल जाए। शादी वो करते हैं, बड़े-बड़े वादे कर करके आते हैं यहाँ पर, फिर अपनी हरकतें दिखाते हैं और अ, ये तो ऐसे केसेज़ भी काफ़ी हुए हैं कि गोरियों को भी धो धोखा गया दिया गया है। दूसरे भी जो लोग जैसे हम लोग मैं जैसे यहाँ यूके में पैदा हुई हूँ अम, मैं मुझ जैसे लोगों के अ, के साथ जैसे शादी करके जो यहाँ पर बो बोर्न हुए हैं, उनको धोखा देके फिर अप अपनी हरकत ऐसे करना, तो ऐसा ऐसी कहानियाँ बहुत हो चुकी हैं। तो मैंने ये देखा जब जितनी भी दफ़ा मैं पाकिस्तान आई हूँ बचपन अ, स से अम, मैंने ये देखा है कि पाकिस्तान के लोगों को बड़ा शौक है बाहर जाने का, अपना मुल्क बनाने का शौक नहीं है कि अपने मुल्क में रहें, पढ़ाई-लिखाई करें और अपने मुल मुल्क को खड़ा करें। बस शौक है भई बाहर के मुल्क में चले जाएँ, पाउंड कमा लें, डॉलर डॉ डॉलर कमा लें, चलो कोई बात नहीं मगर फिर आप जाके गंद तो ना मचाएँ ना, दूसरे मुल्क में। अपने मुल्क तो को तो आप ठीक कर नहीं पा रहे हैं, दूसरे मुल्क जाके दूसरे लोगों के मुल्क को खराब करें तो लोग तो माइंड करेंगे ना फिर।
कुछ अच्छे लोग भी तो गए होंगे आपके ख्याल से, उनकी परसेंटेज कितनी है? कुछ अच्छे लोग भी मिले आपको जिन्होंने पाकिस्तान का नाम खराब ना किया हो, जो कुछ ना कुछ बेहतर तरीके से रहे हों?
तो मैं मैं खुद जो हूँ यूके में पैदा हुई हूँ, मेरे जो घरवाले और मेरे जो फैमिली है, हम लोगों ने ऐसी कोई हरकत नहीं करी कि इल्लीगल कोई एक्टिविटी या ग्रूमिंग गैंग इस टाइप की तौबा-तौबा, इस टाइप की हरकतें नहीं करी हैं मगर अ, और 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 भी बहुत सारी फैमिलीज़ हैं, मगर लोग ये नहीं देखते हैं कि अ, कि नॉर्मल इंसान कैसा रह रहा है। लोग ज़्यादातर ये देखते हैं न्यूज़ में जो बार-बार रिपोर्टें आती हैं, किसी को स अ, छुरा घोंप दिया, अरे ये तो पाकिस्तानी बैकग्राउंड का था या जो प्रो पैलेस्टाइन के प्रोटेस्ट हो रहे हैं, मैं समझती हूँ कि क्यों हो रहे हैं, मगर अगर आप वायलेंस करना शुरू करेंगे तो फिर बदनाम होगा ना फिर।
हम्म।
ये होगा कि आप लोग तो अग्रेसिव बहुत हैं, तमीज़ से आप आप प्रोटेस्ट करें, किसी को माइंड नहीं है। आप बदतमीज़ी पे आएँगे तो तो फिर अंग्रेज़ बोलते हैं यार ये ब हमें बहुत पैसे लग रहे हैं इन लोगों को मैनेज करने में, इन लोगों को सँभालने में, इनका अग्रेशन पुलिस फ़ोर्स बढ़ानी पड़ रही है कुछ जगहों में, तो इनको फिर झंझट लग रही है ना, परेशानी हो रही है। अगर आप परेशानी क्रिएट करेंगे तो लोग फिर तंग आएँगे, फिर आवाज़ उठाएँगे लोग फिर।
तो अच्छे हैं पाकिस्तान के लोग मगर अनफॉर्चुनेटली मुझे यही मुझे वो बुरा लगता है कि मैं जितनी भी मेहनत कर लूँ, आखिरी में अगर मैं ये बोलूँगी भई मैं तो पाकिस्तानी बैकग्राउंड से हूँ, तो सारी मेहनत ज़ाया जाएगी, क्योंकि लोग बुरी नज़र से देखते हैं पाकिस्तानियों को। तो बहुत ज़रूरी है कि एक्चुअली जो बुरे काम लोग कर रहे हैं उनको मना करा जाए, क्योंकि आज तक किसी ने आवाज़ उठाई नहीं है, तो जो लोग बुरे काम कर रहे हैं उनको गलतफ़हमी ऐसे करते रहेंगे और कोई कुछ बोलेगा नहीं और हम ऐसे करते रहेंगे। उन, उनको इतनी सोच और समझ ही नहीं है कि वो डैमेज क्या कर रहे हैं, रेपुटेशन पूरी डैमेज कर रहे हैं। जो अच्छे लोग हैं उनको भी लोग बुरा समझ रहे हैं, मुल्क भी बदनाम हो रहा है, मज़हब भी बदनाम हो रहा है, तो ऐसा थोड़ी चल सकता है, कब तक चलेगा ऐसा?
आप वहीं पे पैदा हुई हैं, लेकिन आपको क्या लगता है कि शुरू से ही आप इसी तरह के लोग पाकिस्तान से जाते रहे या पहले कुछ बेहतर होते थे और ये ट्रेंड अब शुरू हुआ है? इसलिए कि ज़ाहिर है पाकिस्तान के हालात जिस तरह के, हर एक कोशिश करता है कि कहीं ना कहीं निकल जाए, किसी ना किसी कंट्री में पहुंच जाए पाकिस्तान को छोड़कर।
आई थिंक अब पहले इतना मसला नहीं था क्योंकि पाकिस्तानी इतने नहीं थे, अब जो है पाकिस्तानी काफ़ी सारे हो गए हैं और उनके फिर बच्चे भी बड़े हो गए हैं और अगर उन्होंने अच्छी तरबियत नहीं दी अपने बच्चों को, तो फिर वो भी अब गंद मचा रहे हैं बच्चे, तो पॉपुलेशन बढ़ गई है। और मुझे पता है फोकस काफ़ी पाकिस्तानियों में, दूसरे लोगों के मुल्कों के लोग भी आके गंद मचा रहे हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ पाकिस्तानी कर रहे हैं, मगर फोकस पाकिस्तानियों में इसलिए है क्योंकि न्यूज़ में ज़्यादातर पाकिस-, पाकिस्तानी बैकग्राउंड, जैसे ग्रूमिंग जो गैंग था, इस टाइप की चीज़ें, वो पाकिस्तानी बैकग्राउंड से थे लोग, तो वो पाकिस्तान इन पर्टिकुलर बदनाम हो रहा है। और लोग तो आ रहे हैं गंद मचा रहे हैं, मगर पाकिस्तानी नंबर 1 दिखाए जा रहे हैं इन लोगों में।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और Arzoo kazmi जी और Lubna Zaidi का पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा। खासकर हमारे प्यारे देश भारत और भारतीयों को लेके इनके पॉजिटिव व्यूज आपको काफी अच्छे लगे होंगे, जहां पे इन्होंने ये कहा कि एक तरफ भारतीय जहां पे भी जाते हैं, जिस देश में जाते हैं, वहां के कल्चर की रिस्पेक्ट करते हैं, उनके साथ घुलते मिलते हैं और उनके कल्चर की इज्जत करते हैं। वहीं पाकिस्तानी जिस भी देश में जाते हैं पहले वहां पे अपना ग्रुप, अपना झुंड बनाते हैं, अपना मोहल्ला बनाते हैं और फिर वहीं उन्हीं के कल्चर को जाके खराब करने की कोशिश करते हैं और फिर शरिया लॉ की डिमांड करते हैं। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपको इसी लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।